हेलो फ्रेंड्स, आज हम बात करेंगे एक इंपॉर्टेंट और यूजफुल टॉपिक के बारे में। treadmill test से संबंधित हमने stress test से संबंधित ऑलरेडी वीडियोस किए हैं जो कि आप मेरे चैनल पर देख सकते हैं। आज स्पेसिफिकली treadmill test से रिलेटेड एक इंपॉर्टेंट इशू पर बात करेंगे। treadmill के बाद किस लोगों को angiography करने की ज़रूरत है और किन लोगों को दवा देने की ज़रूरत है, दवा सबको क्यों देनी चाहिए या नहीं देनी चाहिए, और किन लोगों को हम प्रायोरिटी बेसिस पे अर्जेंट एंजियो करते हैं, किन लोगों को प्रायोरिटी बेसिस पे दवा स्टार्ट करते हैं और लॉन्ग टर्म फॉलोअप कैसा होता है, उस चीज़ों के बारे में बात करेंगे। ये टॉपिक बहुत इंपॉर्टेंट और यूजफुल है क्योंकि ज़्यादातर लोग को treadmill का रिपोर्ट तो आ जाता है, पर आगे क्या करना है, एंजियो करना है कि नहीं करना है, क्या हर पेशेंट को एंजियो करना है, ये सारा बहुत ज़्यादा डाउट्स लोगों के दिमाग में रहता है। हमें क्वेश्चंस पूछते हैं तो आज इन्हें एड्रेस करने का प्रयास करेंगे। सबसे इंपॉर्टेंट और वैलिड सवाल ये है कि क्या हर आदमी जिसको treadmill करेंगे सबको एंजियो करना पड़ेगा जिसका भी थोड़ा भी पॉजिटिव आया? नहीं, ऐसा नहीं है। अगर किसी का इनकॉन्क्लूसिव रिपोर्ट है, कोई रिस्क फैक्टर्स नहीं है, यंग पेशेंट है, कोई प्रॉब्लम्स नहीं है, डाउटफुल सिम्टम्स है, तो वैसे में आप एंजियो तुरंत नहीं भी करें तो चलेगा। हालांकि हंड्रेड परसेंट कन्फर्मेशन आपको तभी मिलेगा कि ब्लॉकेज है या नहीं, वो एंजियो के बाद ही मिलेगा। लेकिन अगर हाँ, अगर आपको बहुत ज़्यादा रिस्क फैक्टर्स नहीं है, बहुत प्रॉब्लम नहीं है, तो आप एंजियो तुरंत नहीं भी करें तो चलेगा। स्ट्रॉन्ग पॉजिटिव अगर treadmill है, मल्टीपल रिस्क फैक्टर्स है, डायबिटीज़, प्रेशर, हार्ट का प्रॉब्लम है, फैमिली हिस्ट्री है, पहले का कोई डॉक्यूमेंटेड ब्लॉकेज है, पहले का कोई स्टेंट वेंट किया हुआ है, वैसे पेशेंट में अगर स्ट्रॉन्ग पॉजिटिव आ रहा है तो आपको एंजियो करना पड़ेगा। मल्टीपल रिस्क फैक्टर्स है और बहुत कम एफर्ट टॉलरेंस आ रहा है, सांस ज़्यादा फूल रही है, तो भी करना पड़ेगा। पेशेंट को treadmill के दौरान अगर chest pain हो रहा है तो करना पड़ेगा। ecg चेंजेस बहुत ज़्यादा आ रहे हैं, रिदम चेंजेस हो रहा है तो करना पड़ेगा। माइल्ड से अगर चेंजेस है, शारीरिक क्षमता अच्छी है, बहुत अच्छा एफर्ट टॉलरेंस है, तो वैसे केस में आप तुरंत एंजियो नहीं भी करें तो चलेगा। हालांकि फाइनल डिसीजन वैसे भी केस में एंजियो के बाद ही मिलेगा, क्योंकि treadmill का प्रेडिक्टिव वैल्यू सिर्फ सेवेंटी परसेंट है, हंड्रेड परसेंट नहीं है, और वो भी खाली क्रिटिकल blockages को डिटेक्ट करने के लिए सेवेंटी परसेंट है। माइनर blockages को treadmill मिस ही करता है। तो आप ऐसा नहीं बोल सकते कि treadmill मेरा नॉर्मल है, इसका मतलब नली बिल्कुल क्लीन है, कोई ब्लॉकेज नहीं है। थर्टी परसेंट केस में क्रिटिकल ब्लॉकेज भी मिल सकता है और बाकी केसेस में भी आपको माइनर ब्लॉकेज तो फिर भी मिल सकता है। treadmill खाली क्रिटिकल blockages को ही डिटेक्ट करता है। तो इसलिए treadmill अगर आपका स्ट्रॉन्ग पॉजिटिव है, मल्टीपल रिस्क फैक्टर्स है तो एंजियो करना है। माइल्ड पॉजिटिव है, लो पॉजिटिव है, रिस्क फैक्टर्स नहीं है तो एंजियो थोड़े दिन वेट कर सकते हैं। फिर भी अगर बाद में पेशेंट को सिम्टम्स होती है या बार बार तकलीफ होती है या बार बार treadmill खराब आता है तो फिर एंजियो करके एक बार कंफर्म कर लेना उचित है। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट इशू है कि क्या मेडिसिन देना ऐसे सिचुएशन में ठीक है या नहीं। देखिए, कार्डियक मेडिसिन का ज़्यादातर ये रूल होता है कि एक बार चालू होती है तो ज़्यादातर वो लाइफ टाइम चलती है, इसीलिए ये माना जाता है कि पहले बीमारी को अच्छी तरह से कंफर्म कर ले। अगर प्रॉपर कंफर्म हो गया है कि बीमारी है तो ही पेशेंट को दें मेडिसिन। अगर angiography में कुछ thirty forty fifty percent critical blockage या कुछ भी ऐसा ब्लॉकेज मिल जाता है तो डेफिनेटली आप जस्टिफाइड है पेशेंट को मेडिसिन देने के लिए। बाई चांस angiography पूरी तरह से नॉर्मल आता है तो वैसे में मेडिसिन का कोई ज़रूरत नहीं है। तो आइडल तो यही है कि मेडिसिन हर पेशेंट को angiography के बाद ही स्टार्ट करना चाहिए, नहीं तो नहीं। पर कई बार क्या होता है कि पेशेंट को एंजियो कराना नहीं है, पेशेंट का मल्टीपल लोग डॉक्टर शॉपिंग के लिए जाते हैं, भले स्ट्रॉन्ग पॉजिटिव भी treadmill है पर पेशेंट एंजियो के लिए कन्विंस नहीं है, वो थोड़े दिन नहीं कराना चाहता, थोड़े दिन मेडिसिन पर ट्रायल रख के देखना चाहता है, या डाउटफुल रिपोर्ट है कि आपको लग रहा है कि हो भी सकता है नहीं भी हो सकता है, दूँ कि नहीं दूँ दवा, तो वैसे केसेस में अगर स्ट्रॉन्ग पॉजिटिव है तो आप फुल फ्लेज दवा चालू कर देंगे। अगर पेशेंट एंजियो नहीं भी करा रहा है तो भी आपको एज ए डॉक्टर मेडिसिन सारी स्टार्ट कर देनी चाहिए। पर मान लीजिए कि पेशेंट को माइल्ड पॉजिटिव है या डाउटफुल रिपोर्ट है, पेशेंट एंजियो नहीं कराना चाह रहा है, पर फिर भी रिस्क फैक्टर्स थोड़े बहुत है, आपको डाउट है कि शायद आ भी सकता है, तो वैसे केस में हम डबल एंटीप्लेट के के बदले सिंगल एंटीप्लेटलेट दे देते हैं। खून पतला करने की दवा, कोलेस्ट्रॉल की दवा, बीपी शुगर की दवा थोड़ा कम डोज पे उनको स्टार्ट कर दिया जाता है। रिस्क फैक्टर्स का control cardiac point of view थोड़ा अग्रेसिव कर देते हैं और वैसे पेशेंट को रेगुलर फॉलोअप के लिए, रेगुलर टचअप के लिए बुलाते रहते हैं कि आप रेगुलर पे आते रहो। अगर कभी भी ऐसा लगा कि कंडीशन बिगड़ रही है, सिम्टम्स बिगड़ रही है या रिपीट treadmill में प्रॉब्लम आ रहा है तो फिर एंजियो करना पड़ेगा। अगर कोई भी तकलीफ नहीं है और पेशेंट को साल दो साल कोई भी प्रॉब्लम नहीं आ रही है, रिपीट treadmill में भी परफॉर्मेंस पहले से बेटर आई है, बिगड़ नहीं रही है, तो वैसे केस में आप बिना एंजियो के भी पेशेंट को दवा नहीं दो तो चलेगा। पर कई बार ऐसे में होता है कि हम फुल फ्लेजेड डबल एंटीप्लेटलेट वाली मेडिसिन नहीं देते, सिंगल एंटीप्लेटलेट चालू कर देते हैं, थोड़ा कोलेस्ट्रॉल की दवा चालू कर देते हैं और बाद में उसका डिसीजन दवा कंटिन्यू करनी है कि नहीं करनी है वो एंजियो पे डिसाइड करते हैं कि दवा फाइनली अगर एंजियो पूरी तरह से नॉर्मल आ जाता है तो बंद भी कर सकते हैं, एंजियो में अगर कुछ तकलीफ आती है तो दवा ज़्यादा डोज भी कर सकते हैं, तो उसका डिसीजन फाइनली एंजियो के बाद ही होता है। ये वैसे ही है कि जैसे अगर मान लीजिए treadmill test का इंपॉर्टेंस वैसे ही कि जैसे आपको मान लीजिए खांसी हुई और हमने आपका एक्सरे कराया, उसमें एक धब्बा दिखाई दिया, तो बगैर कंफर्मेशन हमको आप डायरेक्टली आपको लंग कैंसर का ट्रीटमेंट नहीं चालू कर सकते। मान लीजिए आपको सर दर्द हुआ तो बगैर कंफर्मेशन डायरेक्टली हम आपको ब्रेन ट्यूमर का ट्रीटमेंट चालू नहीं कर सकते। पहले पूरा टेस्ट करना पड़ेगा, कंफर्म करना पड़ेगा कौन से टाइप का है, क्या है क्या नहीं, सब पता चलेगा, सीटी स्कैन, बायोप्सी, एमआरआई सब करके उसके बाद ही हम आपको ट्रीटमेंट चालू कर सकते हैं, नहीं तो ट्रीटमेंट का इतना साइड इफेक्ट हो जाएगा जितना बीमारी का नहीं है। तो हार्ट की बीमारी में भी ऐसा है कि अगर आप जब तक एंजियो नहीं करते हो तब तक आप हंड्रेड परसेंट श्योर शॉट नहीं बता सकते कि आपको प्रॉब्लम है या नहीं। तो वैसे केसेस में कई बार डिसीजन दवाइयों का बाद में लेना अच्छा है। हाँ, अगर रिस्क फैक्टर्स ज़्यादा हैं और पेशेंट मान रहा है कि एंजियो आप नहीं कराने वाला, बहुत टाइम तक भी टाइम पास करने वाला है, तो वैसे केस में अगर डॉक्टर आपको दवा दे भी रहा है तो गलत नहीं है। किताबों में या गाइडलाइंस में ऐसा नहीं लिखा है कि ऐसा पेशेंट को दवा नहीं स्टार्ट करो, अगर दे रहा है डॉक्टर तो गलत नहीं है, पर वो individual decision case to case doctor decide कर सकता है। आइडियली मेरा सजेशन ये है कि अगर स्ट्रॉन्ग पॉजिटिव एंजियो है, टीएमटी है, तो एंजियो करा के कंफर्म करिए, उसके बाद मेडिसिन का डिसीजन लीजिए। माइल्ड पॉजिटिव है तो थोड़ा लो डोज मेडिसिन स्टार्ट करके वेट एंड वॉच कर सकते हैं, ज़्यादा अग्रेसिव लाइफस्टाइल मॉडिफिकेशन कर सकते हैं, छः महीने के बाद एक रिपीट treadmill करके देख सकते हैं।
मान लीजिए अगर किसी पेशेंट को treadmill करने में दिक्कत आ रही है तो वैसे केस में डोबुटामिन stress इको या stress थैलियम या stress पेट टेस्ट कर सकते हैं, stress एमआरआई कर सकते हैं, पर बहुत सारे टेस्ट में treadmill तो करना ही पड़ता है। डोबुटामिन stress इको में डोबुटामिन से हार्ट को स्टिमुलेट करते हैं और उससे बाद पेशेंट का एनालिसिस करते हैं, उसका भी प्रेडिक्टिव वैल्यू लगभग stress test जितना ही है, पर वो ज़्यादातर वैसे पेशेंट्स में ही प्रेफर करते हैं जहाँ पे पेशेंट हैंडीकैप्ड होता है या नहीं चल पाता है या उम्र ज़्यादा की वजह से या जॉइंट पेन की वजह से नहीं दौड़ पा रहा है treadmill में, तो ही प्रेफर करते हैं। नहीं तो डोबुटामिन stress को ज़्यादा कम्बरसम होता है, आईसीयू में भी रखना पड़ता है पेशेंट को, मेडिसिन साइड इफेक्ट होने का चांस भी रहता है। तो वैसे केस को हम रूटीनली डोबुटामिन stress को नहीं करते, फर्स्ट प्रायोरिटी एक्सरसाइज treadmill ही होता है, वो ना कर पाए पेशेंट तो ही डोबुटामिन stress इको करते हैं। आ, कई बार लोग ऐसा पूछते हैं कि सब treadmill में जब कुछ पता चलने वाला नहीं है और जब फाइनल डिसीजन एंजियो में होता है तो क्या एंजियो डायरेक्टली करना जस्टिफाइड क्यों नहीं है? ऐसे में हम ये कह सकते हैं कि देखिए बहुत हाई रिस्क पेशेंट है, मल्टीपल रिस्क फैक्टर्स है, ecg में चेंजेस है, तो फिर आपको डेफिनेटली पहले एंजियो करना जस्टिफाइड है। पर अगर मान लीजिए रिस्क फैक्टर्स बहुत ज़्यादा नहीं है, पेशेंट को बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं है, ecg में भी चेंजेस नहीं है, treadmill इनकॉन्क्लूसिव है, तो वैसे केस में आप डायरेक्टली एंजियो के लिए जाने का बहुत मतलब नहीं है, क्योंकि एंजियो एक इन्वेजिव टेस्ट है, उसमें रिस्क भी होता है, नलियों के डैमेज होने का भी रिस्क रहता है। तो वैसे केसेस में आपको एंजियो तभी करना चाहिए जब इंडिकेटेड हो। एंजियो ऐसा टेस्ट नहीं है जिसको आप चलो करके देख लेते हैं क्या निकलेगा, हर छः महीने में एक बार एंजियो करके देख लिया, उस तरह का टेस्ट नहीं है। वो एक इन्वेजिव टेस्ट है जिसमें थोड़ा बहुत रिस्क भी होता है, कॉन्ट्रास्ट रिलेटेड हार्ट और किडनी का डैमेज होने का चांस भी रहता है। तो angiography को आपको तभी करना चाहिए जब इंडिकेटेड है, जब treadmill पॉजिटिव है, जब डॉक्टर को लग रहा है कि हाँ इसमें बीमारी होने का चांस है, तभी करना चाहिए। टाइम पास के लिए खाली एंजियो करके देखने का कोई बहुत ज़्यादा सेंस नहीं है, क्योंकि उसमें ज़्यादातर आपको नुकसान ही होगा, कुछ फ़ायदा नहीं होगा। और वैसे केसेस में रूटीन आप अगर angiography करोगे तो 80-90% ऑफ द टाइम्स लोगों का एंजियो नॉर्मल ही आएगा। सिलेक्टेड करके जब हम स्पेसिफिक लोगों का एंजियो करते हैं तो उसमें अगर हम पाँच एंजियो करते हैं तो तीन का पॉजिटिव आता है या चार का पॉजिटिव आता है, ज़्यादा अच्छा सिलेक्शन होता है पेशेंट का। हाँ, ऑब्वियसली उसमें ये रिस्क तो ज़रूर रहता है कि एक दो केस जिसको ब्लॉकेज है वो एंजियो नहीं करने की वजह से मिस आउट हो जाएंगे, पर वैसे पेशेंट को हम फॉलोअप में बुलाते हैं, वापस से री treadmill करके देखते हैं, अगर प्रॉब्लम लगती है तो वापस से एंजियो करते हैं। पर हर पेशेंट का जिसको थोड़ा भी पॉजिटिव treadmill है सबको एंजियो कर देना, या treadmill नहीं कर पाए तो सबको एंजियो कर देना, वो जस्टिफाइड नहीं है, क्योंकि उसमें पेशेंट को अननेसेसरी बहुत सारे एंजियोज होंगे और आपके दस में से आठ या नौ treadmill नॉर्मली, आठ या नौ angiography नॉर्मली आएंगे, पेशेंट को अननेसेसरी साइड इफेक्ट होगा और हर छः महीने साल भर में आप angiography करते नजर आएंगे। तो आज के टॉपिक में हमने बात करी कि angiography और treadmill ये सब टेस्ट में क्या डिफरेंस है, angiography किस पेशेंट में करना चाहिए, अगर पॉजिटिव treadmill आए क्या हर पेशेंट जिसका treadmill पॉजिटिव है सबका एंजियो करना चाहिए, और किसको दवा देने की ज़रूरत है किसको नहीं, उस बारे में बात करी। यदि इस टॉपिक को संबंधित आपके कोई कमेंट्स, क्वेरी, सजेशंस है, कोई और टॉपिक्स पर आप चाहते हैं वीडियोस बनाएं, कोई पेशेंट रिलेटेड क्वेरीज है तो नीचे कमेंट सेक्शन में उनके बारे में बताइए, हम उन्हें कवर करने का प्रयास करेंगे।
अंत में मैं Dr Navin Agrawal तहे दिल से आपका शुक्रिया अदा करूँगा कि आपने इस टॉपिक को एंड तक देखा और डेफिनेटली कुछ सीखने को आपको नया मिला होगा। जो लोग हमारे चैनल पे नए हैं उन्हें रिक्वेस्ट करूँगा कि चैनल को सब्सक्राइब करें। ऐसा करने से चैनल को कंटिन्यू करने के लिए हमें इंस्पिरेशन और मोटिवेशन मिलती है। यदि आपकी कोई कमेंट्स क्वेरीज है तो आप जरूर के बारे में बताइए। जो लोग हमारे चैनल पे बहुत डिटेल वीडियोस नहीं देखना चाहते हैं, सिर्फ शॉर्ट समरी चाहते हैं, उनके लिए रेगुलर बेसिस पे हम यूट्यूब शॉर्ट्स अपलोड कर रहे हैं जिसमें ये सारे टॉपिक्स का ब्रीफ वन मिनट समरी रहता है। आप वो टॉपिक्स को भी देख के फ़ायदा उठा सकते हैं। ये सारे वीडियोज़ और शॉर्ट्स हमारे चैनल में प्लेलिस्ट में डिवाइडेड है। जो आपको बीमारी है या जो आपके रिलेटिव्स को बीमारी है, जो आपके लिए टॉपिक रेलेवेंट है, उस प्लेलिस्ट में जाइए और उसमें रिलेटेड जो भी शॉर्ट्स और वीडियोज़ है उनको आप देखेंगे तो आपको ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव लगेगा, ज़्यादा यूज़फुल लगेगा। Thank you.